So hey welcome back guys, एक और नई वीडियो के अंदर आप सभी का स्वागत है। तो गाइस आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप एनिमीज़ के ऊपर रश करके उनकी कैसे मार सकते हो। <clears throat> Sorry sorry enemies के ऊपर आप रश करके उनको हेडशॉट या फिर उन्हें कैसे डाउन कर सकते हो।
माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ।
तो मैंने आपको एक शॉर्ट वीडियो के अंदर विजन ब्लॉक के बारे में बताया था कि आपने एनिमी का विजन ब्लॉक कर देना है और उसके बाद उसके ऊपर आपने रश करना है। ये जो स्ट्रेटजी है विजन ब्लॉक करने वाली, जो टॉप लेवल के onetap प्लेयर्स होते हैं वो वन we one customs के अंदर इस स्ट्रेटजी का बहुत ज़्यादा यूज करते हैं। तो रश करने की काफ़ी सारी स्ट्रेटजीज होती हैं, बट मेरे पास जो क्लिप्स हैं मैं आपको उनके हिसाब से कुछ टिप्स के बारे में बताऊंगा कि आप रश कैसे कर सकते हो और अपने एनिमीज को <clears throat> पानी कैसे पिला सकते हो। और इस वीडियो के ऊपर हम लाइक एम करते हैं सिक्स फिफ्टी लैक्स का। अगर आपके गेम के अंदर onetap हेडशॉट्स नहीं लगते हैं तो लाइक वाले बटन को onetap मारने का ट्राई करो, क्या पता लग जाए।
साले तू।
तो मैं आपको एग्जांपल के लिए कुछ क्लिप्स दिखाता हूँ। क्लिप्स को देखने के बाद आपको अच्छे से पता लग जाएगा कि आपको क्या करना है। तो फर्स्ट क्लिप होने वाली है ये वाली। इस क्लिप के अंदर मैंने रश करके एनिमी को हेडशॉट लगाया है और ये हेडशॉट काफी ज्यादा स्मूथ लगा है क्योंकि मैंने सही सिचुएशन क्रिएट कर ली थी जिससे कि इजीली हेडशॉट लग गया। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे मैंने ऐसा क्या किया था जिससे कि मैंने इतना शानदार onetap हेडशॉट मारा। वन we one की फाइट के अंदर ये टिप्स एंड ट्रिक्स आपके बहुत ज्यादा काम आएंगे। तो अभी आप इस क्लिप को ध्यान से देखना। जैसे हम वन we one की फाइट के अंदर करते हैं कि हम किसी एक साइड को फाइट करते हैं, जैसे अभी हम दोनों लेफ्ट साइड को भाग रहे हैं और मैंने इस वाले पॉइंट पे आके क्या किया कि मैं लेफ्ट साइड को नहीं भागा, मैं सीधा एनिमी की साइड को भाग गया और उसके बाद मैंने जंप किया और एनिमी को हेडशॉट मार। जब भी आपकी वन we one के अंदर इस तरीके से एनिमी के साथ फाइट चले तो आप एक दो बार ग्लूवॉल लगाओ, फायर करो, बट उसके बाद आप एकदम से एनिमी की साइड को भाग जाओ और उसके बाद सुपर जंप करके उसे इजीली onetap मार। अभी आप इस क्लिप का Handcam भी देख लो। और रश करने का मतलब होता है सरप्राइज अटैक, मतलब कि एनिमी को पता भी ना चले कि हम कब कहां से आ गए और उसे फिर एकदम से हम हेडशॉट मार। इस पॉइंट पे मैक्सिमम प्लेयर्स क्या सोचते हैं कि जैसा इस प्लेयर ने पहले किया, ग्लूवॉल लगा के फायर किया, वैसे ही ये अब करेगा, बट अगर आप ग्लूवॉल से सीधा सामने को भाग जाओगे तो वो सरप्राइज हो जाएगा। तो ये एक छोटा सा पॉइंट है, अगर आपको इसे अपने गेम प्ले के अंदर अच्छे से यूज करना आ गया तो आप काफी सारे राउंड्स के अंदर अपने एनिमीज को इजीली एलिमिनेट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्लिप होने वाली है ये वाली। इस क्लिप के अंदर भी मैंने सेम ही स्टेप्स को फॉलो किया है। और कई बार हमें ऐसा भी करना पड़ता है कि जब एनिमी हमारे ऊपर रश करने आ रहा है उस टाइम पे एनिमी के ऊपर रश कर दो। इस क्लिप के अंदर मैंने ऐसा ही कुछ किया है, एनिमी मेरे ऊपर रश करने आ रहा था और मैंने इसके ऊपर रश कर दिया और इसे इजीली हेडशॉट लगाया। मैंने कुछ भी ज्यादा एफर्ट्स नहीं लगाए हैं, इजीली मेरा एम हेड के ऊपर चला गया। तो इस वाले पॉइंट पे मैंने देख लिया कि अभी एनिमी मेरी साइड को सीधा रश करने आ रहा है, तो मैंने ग्लूवॉल लगाया और ग्लूवॉल लगाने के बाद मैं सीधा सामने को भाग गया। उसके बाद मैंने किया सुपर जंप और इस वाले पॉइंट पे मैंने क्या किया, हेड की साइड को मैंने सिंपल सा ड्रैग किया और इजीली हेडशॉट लग गया, बिल्कुल इजीली। अभी आप इस क्लिप का Handcam देख लो। और आपको हर बार रश करने के लिए बहुत ज्यादा कुछ नहीं करना पड़ता है। जैसे कुछ प्लेयर सोचते हैं कि हमें एनिमी के ऊपर रश करने के लिए उसे पहले कंफ्यूज करना पड़ेगा या फिर हमें एकदम से भाग के जाना पड़ेगा या फिर हमें बहुत ज्यादा तेज मूवमेंट करनी पड़ेगी। हर बार हमें ऐसा नहीं करना होता है। छोटे छोटे पॉइंट्स के ऊपर आपने नजर रखनी होती है और फिर एकदम से सरप्राइज अटैक देना है। जैसे मैंने यहाँ पे सरप्राइज अटैक दिया और फिर फटक से हेडशॉट मार। नेक्स्ट क्लिप होने वाली है ये वाली। इस क्लिप के अंदर मैंने एनिमी को इस तरीके से टारगेट कर लिया कि वो कहीं जा ही नहीं सकता था। आप इस क्लिप को ध्यान से देखो, मैंने एनिमी को ऐसी जगह पे टारगेट कर लिया जहां पे हेडशॉट लगना ही लगना है, मिस हो ही नहीं सकता। आप इस फोटो को ध्यान से देखो, अभी मैं लैंड कर चुका हूँ और एनिमी हवा में है। जब एनिमी हमारे सामने जंप करके आता है तो ईजिली हेडशॉट लगता है, मिस कभी भी नहीं होता। और ये वाली क्लिप भी रश वाली स्ट्रेटेजी के अंदर ही आती है, क्योंकि इस पॉइंट पे एनिमी को टारगेट करने के लिए हमें रश ही करना पड़ता है। जितने भी टॉप लेवल के प्लेयर्स होते हैं, अगर आप उनके सामने खेलने जाओगे तो वो आपको ईजिली onetap मार देंगे और उनका मैक्सिमम टाइम onetap लग भी जाए। वो सभी प्लेयर्स भी ऐसा ही करते हैं, वो जल्दी से रश कर देते हैं, जहां से आप निकलने वाले हो वो वहां पे पहले ही पहुंच जाते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने क्या किया, मैं एनिमी के निकलने से पहले ही यहाँ पे पहुंच गया और मैंने इसको यहाँ पे टारगेट कर दिया, जिससे कि फिर इसे ईजिली हेडशॉट लग। तो टॉप लेवल के प्लेयर्स ऐसा ही करते हैं और ऐसा ऑटोमेटिकली हो जाता है, क्योंकि उन्होंने इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस की होती है कि ये सब फिर ऑटोमेटिकली हो जाता है। अगर आपको भी एक अच्छा प्लेयर बनना है तो आपको इन सब चीज़ों के बारे में समझना पड़ेगा और अपने गेम प्ले को आप बैलेंस करो। आपके गेम प्ले में दोनों चीज़ें बैलेंस होनी चाहिए, आपकी एक्यूरेसी भी और आपकी मूवमेंट स्पीड भी। मुझे काफ़ी सारे प्लेयर्स कमेंट करते हैं कि भाई तेरा मूवमेंट बहुत ज़्यादा स्लो है और तू बोट की तरह खेलता है, तेरा गेम प्ले बोट की तरह। तो ये बात तो मैं मानता हूँ कि मेरा मूवमेंट स्पीड बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं है, पर मेरी मूवमेंट स्पीड के हिसाब से मेरा एक्यूरेसी पूरा पूरा बैलेंस है। अगर मैं चाहूँ तो मैं अपनी मूवमेंट स्पीड को बढ़ा सकता हूँ, पर मेरा फिर एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा गिर जाएगा, मेरे हेडशॉट्स बहुत ज़्यादा कम लगे। और मेरा मूवमेंट स्पीड इसलिए आपको स्लो दिखता है क्योंकि मैं डी पी आई का यूज़ नहीं करता। अगर मैं डी पी आई का यूज़ करूँ तो आपको मेरा ये वाला मूवमेंट भी फास्ट दिखेगा। तो बस फिर गाइज इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। लाइक एम कंप्लीट करवा देना। तो टाटा बाय बाय गाइज।